नमस्कार, मैं हूं राज वर्मा और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश Afsarnama. Afsarnama के सफर में इस बार हमारे साथ हैं DCP Traffic Faridabad Amit Yashvardhan ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास शो में। कहते हैं कि किसी भी सफलता के पीछे एक बड़ी चुनौती और बड़ी कहानी होती है, एक संघर्ष छिपा होता है। शुरुआत में देखने में लगता है कि नहीं, ये तो सफल है और ये सफलता बहुत आसानी से मिल गई होगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो आपका जो सफ़र रहा यहाँ तक पहुँचने का, वो किस तरह का रहा, किस तरह की चुनौतियाँ रही? क्योंकि यूपीएससी भी क्रैक करना अपने आप में एक बहुत बड़ा टास्क है जो हर किसी के लिए संभव भी नहीं होता।
अ, मैं बताऊँ तो अ, मेरा बर्थ दिल्ली में हुआ, तो एजुकेशन भी वहीं पर रही, जिसमें स्कूलिंग और मैंने ग्रेजुएशन में इंजीनियरिंग करी थी। और उसके बाद ऐसा नहीं कि मैंने यूपीएससी की तैयारी तुरंत शुरू करी या मुझे उस टाइम लगा कि मैं शायद इतना कैपेबल नहीं हूँ कि मैं यूपीएससी के एग्ज़ाम को क्लियर कर पाऊँ। तो मैंने और इंजीनियरिंग में उस टाइम रुचि थी मेरी, तो मैंने इंजीनियरिंग सर्विसेज की भी तैयारी करी और उस टाइम पर कुछ पीएसयू में मेरा सिलेक्शन हो गया था, जिसमें मैंने भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में एज इंजीनियर डेढ़ साल के करीब अ, समय काम किया था। और इसके अलावा कुछ समय मैंने स्टील अथॉरिटी में भी एक महीने काम किया था, अ, छत्तीसगढ़ भिलाई में। और इसके बाद कहीं ना कहीं मेरे को लगा कि इससे भी हम अ, और बेटर प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं, थोड़ी सी और इसमें मेहनत अगर हम बढ़ाएं तो एक बेटर प्लेटफॉर्म मिलेगा जिसमें हम लोगों से और बेटर तरीके से जुड़ पाएंगे, उनकी समस्याओं को एड्रेस कर पाएंगे। तो उसी हिसाब से फिर हम इस
ये जो एक, एक सोच में बदलाव आया, क्योंकि अब बहुत सारे लोग ये भी होते हैं कि ये सेटिस्फाई हो गए, ठीक है भैया नौकरी मिल गई है, अच्छी खासी नौकरी आ रही है, ठीक ठाक सैलरी है, वो सेटिस्फाई हो जाते हैं और वहीं पर ही कहीं ना कहीं खुश है और वहीं अपना जो है आगे अपने सफ़र को बढ़ा लेते हैं। तो ये कहाँ से मन में आया कि नहीं, इससे कहीं आगे बढ़ना है, यूपीएससी क्रैक करनी है और आईपीएस बनना है?
अब इसमें मैं बताऊं तो जैसे मेरे फादर भी मतलब आईपीएस से ही मतलब रिटायर हुए थे, तो कहीं ना कहीं वो परिवार में ही ये चीज़ अ, मतलब देखने को मिली और उसी एक एनवायरनमेंट में ग्रो किया था, जिसमें ये देखा कि वो कितनी जल्दी कितने सारे लोगों से कनेक्ट कर सकते हैं और किस प्रकार से उनकी समस्याओं को जल्दी एड्रेस कर सकते हैं।
हम्म,
तो वो कहीं ना कहीं वहीं से मेरे को एक एनवायरनमेंट और एक माइंडसेट डेवलप किया गया।
हम्म, तो मतलब क्योंकि परिवार में देखा ही कि पिता आईपीएस ऑफिसर है और जिस तरह का लाइफस्टाइल है, तो कहीं ना कहीं वो हमेशा मन में एक तो लाता ही था कि नहीं आईपीएस बनना है।
जी जी।
तो जो शुरुआती जो तैयारियां रही, जिस तरह से हम अक्सर देखते भी हैं टीवी सीरियल्स में या फिल्मों में कि, और ये तो खैर पता ही है कि यूपीएससी की तैयारी या, या उसको क्रैक करना आसान नहीं है, तो जो तैयारियों का जो सफ़र रहता है वो किस तरह का रहता है, किस तरह से आपने प्लान किया कि हाँ मुझे यूपीएससी क्रैक करना है, तो उसके लिए जो एक शेड्यूल बनाते हैं, वरना नॉर्मली जो हम देखते हैं कि पूरा एक बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है पढ़ाई का, वो कोचिंग कर रहे हैं, घंटों घंटों पढ़ पढ़ रहे हैं, सोना कम कर दिया है, बाहर घूमना बंद कर दिया है, तो कुछ इस तरह का भी रहा आपका ये दौर?
जैसे कि होता ही है, यूपीएससी एक काफ़ी कठिन परीक्षा की श्रेणी में आता है और इसमें कुछ मतलब ऐसा नहीं कि कोई इसको नहीं कर सकता, बट इसमें कुछ डेडिकेशन एक प्रॉपर चाहिए होता है। तो उसकी मैं गंभीरता मैंने उस समय समझी और मैंने जैसे एग्ज़ाम में दो तीन स्टेजेस होती हैं, जैसे प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होता है जिसमें <clears throat> जितने भी लोग बैठते हैं उनकी छटनी होती है और जो और अच्छे कैंडिडेट निकलते हैं तो मेंस एग्जामिनेशन लिखते हैं, और उसके बाद भी फिर एक इंटरव्यू की स्टेज भी होती है जहाँ पे और भी शॉर्ट लिस्टिंग रहती है। तो वो चीज़ मैंने समझी और फिर मैंने सिस्टमेटिक इस एग्ज़ाम की परीक्षा को क्लियर करने के लिए क्या क्या सिलेबस है, क्या उसमें रिक्वायरमेंट रहती है इस एग्ज़ाम की, कोई ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम जब पेपर होता है तो उसमें क्या किस टाइप क्वेश्चन पूछते हैं और किस माइंडसेट से क्वेश्चन सेट किए जाते हैं फ्यूचर में। तो उसी दिशा में मैंने काम किया और साथ में कोचिंग कुछ कुछ चीज़ों की मैंने करी, क्योंकि कोचिंग भाई एक बहुत ज़रूरी चीज़ होती है, आपको मार्गदर्शन मिलता है, क्योंकि आपका समय तो हमेशा कम ही रहेगा और आपको बहुत सारी चीज़ें कवर करनी होती है। तो कोचिंग में आपको कहीं ना कहीं वो एक मार्ग, एक आपको दिशा दिखाते हैं कि इस दिशा में आप अपना एफर्ट या अपने समय को ज़्यादा इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो आपकी वो टारगेट जल्दी अचीव हो जाएगा।
एक एक्स्ट्रा सपोर्ट,
तो वो मैंने प्रीलिम्स में भी मतलब कि कोचिंग वगैरह कुछ टेस्ट सीरीज़ वगैरह का सहायता लिया था, जिसमें टेस्ट से थोड़ी तैयारी का का जायज़ा ले सकूँ मैं। और इसी प्रकार से फिर अ, हम मैंने निरंतर तैयारी करी तो कहीं ना कहीं सफलता उसमें प्राप्त हुई।
कभी ऐसा भी एक मोमेंट आया कि होता है कि यार पता नहीं हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, कभी कभी होता है हर किसी की लाइफ में कुछ इस तरह के मोमेंट आते हैं और फिर कोई कोई एक सपोर्ट सिस्टम बनकर आता है कि नहीं नहीं ये चीज़ें आप अचीव कर सकते हैं, आपके अंदर है वो बात।
अब जैसे कि अब इस एग्ज़ाम की बात करें तो ये नहीं कि मेरे को कोई पहले ही था, मतलब साल में सफलता मिल गई। मैंने तीन चार उसमें प्रयास दिए थे और इनफैक्ट जो शुरुआत के प्रयास में मैं इंटरव्यू तक ही पहुंच गया था, तो मुझे बहुत ही बड़ा सेटबैक मिला था जब इंटरव्यू स्टेज के बाद भी मेरा नहीं हुआ। तो एक मतलब कि चुनौतीपूर्ण वो समय तो रहा ही था, जिसमें ये लगा कि मतलब अब इस, इस स्टेज के बाद नहीं हुआ तो पता नहीं अब होगा कि नहीं होगा। मगर इसमें यही परीक्षा जो एग्ज़ाम है, ये धैर्य आपका देखता रहता है कि कितना धैर्य उस व्यक्ति में है। और जो मैंने जानकारियाँ या जो तैयारियाँ उस समय इकट्ठी करी थी उसको और मजबूत किया और एक सिस्टमेटिक तरीके से इस एग्ज़ाम को एक चुनौती की तरह लिया और उसी हिसाब से इसमें सफलता मुझे प्राप्त हुई।
नहीं, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है और बाकी उन, उन सभी स्टूडेंट्स से जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या कहीं ना कहीं किसी भी मुकाम को अगर हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं कि पहले अटेम्प्ट में ही अगर उन्हें वो मंजिल नहीं मिलती है तो वो निराश हो जाते हैं और वहीं एक एक ब्रेक भी लगा देते हैं कि शायद अब नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये एक बड़ा एग्जाम्पल है आप उन सभी के लिए कि निराश नहीं होना है। अगर आप अपना वो जो धैर्य बनाए रखेंगे, आप अपने ऊपर एक भरोसा रखेंगे कि नहीं आप कर सकते हैं, समय लग सकता है, अटेम्प्ट लग सकते हैं, दो तीन या चार लग सकते हैं, लेकिन आखिरकार अपनी ये मंजिल आप हासिल करेंगे। तो ऐसे ही लोगों के लिए क्या मैसेज आप देना चाहेंगे सर, कि क्योंकि बहुत सारे लोग पहले अटेम्प्ट में दूसरे में ना निराश हो जाते हैं कि बस अब नहीं हो पाएगा।
अब जो भी विद्यार्थी मतलब इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है और जिन्होंने क- मतलब कि आगे की जो स्टेजेस है वहाँ तक पहुँचे हैं, मान के चलिए कि आपने मेंस क्वालिफाई किया है या मान के चलिए मेंस तक आपने प्रीलिम्स क्वालिफाई किया है, तो आप ये समझ सकते हैं कि आप में कुछ ना कुछ क्षमताएँ हैं कि आप उस स्टेज को पार कर चुके हैं। तो बस उसमें आपको थोड़ा सा सिस्टमेटिक तरीके से अपनी तैयारियों को अ, सामने लेकर आना है, जो एग्ज़ाम की ज़रूरतें हैं वो समझने की ज़रूरत है। और इसके अलावा मतलब कि अ, हर प्रयास आपको कुछ ना कुछ सिखाता ही है। मतलब अगर पहले प्रयास में आपको सफलता नहीं मिली तो आप कुछ ना कुछ उस तैयारी में सीखे होंगे जो कि आपको अगली चांस में ऐड करनी है, और निरंतर आप वो चीज़ जारी रखेंगे तो सफलता आपकी है।
परिवार के बारे में सर कुछ बताइए, कहाँ से आप बिलोंग करते हैं और अभी जो सर्विस आपकी हरियाणा में है?
अ, मैं बैकग्राउंड मेरा राजस्थान से है, मैं सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट से हूँ। और हमारा जैसे मैंने बताया कि दिल्ली में ही हम रहे और बड़े हुए और एक अच्छा मतलब एजुकेशन प्राप्त किया। और इसी के साथ में एक हम्बल बैकग्राउंड से बहुत ज़्यादा हमारा एक मिडिल क्लास में ही बोल सकते हैं। और पिताजी जैसे बताए थे पुलिस में ही थे, तो एक अच्छा इन्वायरमेंट उन्होंने हमें दिया जिसमें हम एजुकेशन को उन्होंने तवज्जो हमेशा दिया। और सिंपल लिविंग पे फोकस हमेशा रहता है, क्योंकि सिंपल लिविंग से ही आपकी जो थॉट प्रोसेस है वो हमेशा चौड़ी ब्रॉड रहती है। और इसी को हम देखते देखते जैसे कि मैंने बताया कि करियर कहीं ना कहीं उनसे मेरा इन्फ्लुएंस रहा है। और मैंने ये देखा कि ये जो सिविल सर्विसेज होती है आपको कहीं ना कहीं एक बड़ा प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराती है जिसमें आप लाखों लोगों से एक क्षण में जुड़ सकते हैं और उनकी जो डे टू डे लाइफ है कहीं ना कहीं उसको इम्प्रूव करने के लिए आप एक एफर्ट कर सकते हैं जिससे आपको कहीं ना कहीं संतोष प्राप्त होता है।
एग्जैक्टली उसी से एक जुड़ा सवाल यही कि जब शुरुआत में जब आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं, क्योंकि एक जहन में आता है कि भी जाहिर सी बात है कि अपनी लाइफस्टाइल को खुद को तो बेटर करना ही है इन सारी चीज़ों से, लेकिन सोसाइटी के लिए भी कुछ ना कुछ हम कर सकें, कुछ ऐसा काम करें। तो वो जो शुरुआती दौर में जब आप स्टडी कर रहे थे कि हाँ एक सपना था कि जब सिविल सर्विसेज आप में होंगे तो सोसाइटी के लिए मैं ये करना चाहूँगा, या एक होता है ना कि तो वो किस तरह के प्लान थे, वो किस तरह की चीज़ें थी और उनको पूरा करने में अभी कहाँ तक अभी पहुँचे और क्या टारगेट मान के चल रहे हैं कि हाँ इतने समय में तो ये जो लक्ष्य मैंने सोचा था वो मैं पूरा कर लूँगा।
अब देखिए, जो सिविल सर्विसेज है एक मतलब पूरे इंडिया की जब बात करते हैं तो करीब 140 करोड़ की जनसंख्या है और सिविल सर्विस कम से कम जिससे जब से आप देख रहे हैं मतलब दो ढाई सौ साल से व्यवस्था एक चल रही है, तो एक एडमिनिस्ट्रेशन की एक डिस्ट्रिक्ट लेवल एक, एक सिस्टम व्यवस्था बनी हुई है जिससे आप उन उस डिस्ट्रिक्ट में या जो लोग रह रहे हैं उनके कैसे डेवलपमेंटल पॉलिसीज़ चलेंगी और अल्टीमेटली उन डेवलपमेंटल पॉलिसीज़ को ठीक प्रकार चलाने के लिए एक कानून की व्यवस्था होनी बहुत ज़रूरी है। अगर स्टेबिलिटी नहीं है उस जगह में तो वहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉपर तरीके से वो पॉलिसीज़ इंप्लीमेंट नहीं हो पाएंगी। तो पुलिस मुझे ऐसी ऐसा एक व्यवसाय लगा, प्रोफेशन लगा, जहाँ पे आप एक तो जो लोग के साथ में कोई गलत चीज़ हुई है तो उनको तुरंत आप इंसाफ प्रोवाइड करा सकते हो, क्योंकि न्यायपालिका जो होती है उसके पास इंसाफ प्रोवाइड कराने की शक्ति ज़रूर होती है, बट उसमें समय लग जाता है। मगर कभी कभार इस प्रकार के जो इश्यूज होते हैं छोटे लेवल के होते हैं जिसमें पुलिस तुरंत उन लोगों से जुड़ पाती है, उनका तुरंत समाधान करती है और उनको तनाव मुक्त रखने में भी कहीं ना कहीं उनका योगदान रहता है। जो इशू उनको लगता है समय से बहुत लंबा समय लग जाता है तो पुलिस कहीं ना कहीं उनको बड़े कम लिमिटेड टाइम में भी उनको रिजॉल्व कर देती है। तो ये कैपेबिलिटी पुलिस के अंदर में लगती है।
एक बतौर पुलिस ऑफिसर और उस पुलिस ऑफिसर के अंदर जो अमित यशवर्धन है, वो खाली समय में या जो समय बचता है वो वो किस तरह से प्लान करते हैं कि यार दोस्तों के साथ कहीं घूमने जाया जाए, फैमिली को किस तरह से टाइम दिया जाए, क्योंकि सभी लोग एक उम्मीद तो करते हैं कि ठीक आप अपने काम के साथ साथ कुछ समय हमें भी दें।
नहीं, बिल्कुल, जैसे कि आपको पता है कि जो पुलिस का प्रोफेशन है चुनौतीपूर्ण है और इसमें कोई नियमित समय नहीं है, क्योंकि एसेंशियल सर्विसेज में आता है पुलिस का 24 घंटे सातों दिन का काम रहता है। मगर फिर भी हम भी पीछे से एक इंसान हैं और हमारी भी कुछ एक मतलब पारिवारिक जीवन है जिसमें हम कहीं ना कहीं इस चीज़ को बैलेंस करने का प्रयास करते हैं।
जाहिर सी बात,
मगर फिर भी हम अपने व्यवसाय को हमेशा फर्स्ट रखते हैं, क्योंकि हमारे जो लोगों से उम्मीदें हैं उसको हमें पूरा करना है। मगर फिर भी हम कहीं ना कहीं अपने पेरेंट्स के साथ समय गुजारना या अपने फैमिली के समय गुजारना, कहीं ना कहीं उसको बैलेंस करने का प्रयास करते हैं। और साथ में जब फ्री टाइम होता है तो कहीं ना कहीं या तो हम मूवी देखने का प्लान कर सकते करते हैं, या कहीं फिटनेस के लिए रनिंग वगैरह करना है, या कोई जिम वगैरह भी जाने का मतलब टाइम निकालने का प्रयास करते हैं।
वो तो आपकी फिटनेस से दिख ही रहा है कि आप अपने शरीर के लिए भी समय निकाल लेते हैं। सर्विसेज ज्वाइन करने के बाद जो जो पोस्टिंग्स आपकी रही, कहाँ कहाँ पोस्टिंग रही, कुछ वहाँ के कुछ ऐसे अनुभव भी रहे होंगे जो हैरान या आप कहें कि कई बार परेशान भी कर देते होंगे, क्योंकि आप पुलिस सर्विसेज में हैं तो अलग अलग तरह के केसेस भी आप देखते हैं, उनको हैंडल करते हैं।
अ, जैसे कि मैंने ज्वाइन किया था तो हमारी जब ट्रेनिंग वगैरह का जो कार्यकाल जब पूरा हुआ तो मैंने ट्रेनिंग जो करी थी, अंडर ट्रेनिंग का जो फेज़ रहता है जो रोहतक डिस्ट्रिक्ट में किया था, जिसमें हमारे उस टाइम जो बॉस थे वो काफ़ी कोऑपरेटिव थे और उनके मतलब गाइडेंस में बहुत कुछ सीखने का मिला कि किस प्रकार से पुलिस की कार्यशैली होती है, किस प्रकार से लोगों की उम्मीदें इससे रहती हैं, तो कैसे हमें इन्वेस्टिगेशन करनी है, कैसे प्रॉपर लोगों को इंसाफ दिलाने की जो प्रक्रियाएँ होती हैं वो या लॉज जान, जानकारी हमारी सारी जो डेवलप उस टाइम हुई। उसके बाद प्रॉपर जो मेरा परमानेंट पोस्टिंग हुई वो झज्जर डिस्ट्रिक्ट में रही, जिसमें मैं बादली सब डिवीज़न में उस टाइम पोस्टेड था। और मुझे लगता है वो सबसे अभी तक का महत्वपूर्ण पोस्टिंग का फेज़ रहा, क्योंकि उसमें जैसे झज्जर डिस्ट्रिक्ट में बाकी डिस्ट्रिक्ट के मुकाबले कहीं ना कहीं क्राइम का जो दर है वो ज़्यादा रहता है। और इसमें जो हमें कन्वेंशनल क्राइम है जैसे कि अटेम्प्ट टू मर्डर, मर्डर या रोड एक्सीडेंट्स, इसकी संख्या में हमें बढ़ोतरी हमने देखी उस टाइम पे, और इन्वेस्टिगेशन भी देखने को मिली कि किस प्रकार से मतलब कि चीज़ें घटित हो रही हैं और कैसे उसको हमें कागज़ों में मतलब कन्वर्ट करना है। इसके साथ में वहाँ पे इकोनॉमिक ऑफेंसेस भी मिले, जो आर्थिक मतलब फ्रॉड्स होते हैं जिसमें कई लाखों का गबन सामने आया, जैसे जीएसटी फ्रॉड देखने को मिला। तो कहीं ना कहीं बहुत अनेकों प्रकार के उसमें फ्रॉड्स की या अनेकों प्रकार के वारदातों का एक फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस भी हुआ। और साथ में जो न्यायपालिका की जो कार्यशैली होती है, किस प्रकार से पुलिस व्यवस्था से जो वो इंटरलिंक्ड है, वो समझ में आया, एडमिनिस्ट्रेशन की जानकारी मिली। तो बहुत एक अच्छा मतलब अनुभवी एक फेज़ वो रहा।
चलिए अभी और भी चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी जो जिम्मेदारी है अमित यशवर्धन जी के पास वो Fradibad Traffic पुलिस की जिम्मेदारी, और ये भी अपने आप में बहुत अहम है क्योंकि फरीदाबाद दिल्ली एनसीआर का हिस्सा है और Traffic मैनेजमेंट अपने आप में एक बड़ा चैलेंज, बड़ा टास्क है और ये तभी संभव है जब जो लोकल सिटीजन्स हैं वो भी उसमें सहयोग करें पुलिस का। तो फिलहाल एक ब्रेक के लिए रुकेंगे, ब्रेक के बाद ये चर्चा जारी रहेगी। ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे खास शो Afsarnama में, और Afsarnama के इस सफर में हमारे साथ लगातार बने हुए हैं DCP Traffic Faridabad Amit Yashvardhan ji. Sir, निजी जिंदगी के बारे में तो जाना, एक बड़ी जिम्मेदारी अभी आपके पास है क्योंकि फरीदाबाद हरियाणा के बड़े जिलों में से एक है और Traffic मैनेजमेंट की जो जिम्मेदारी आपके पास, तो किस तरह के चैलेंजेस जो है हर रोज़ देखते हैं, खासतौर से अभी चूंकि मानसून वाली स्थिति भी पीछे बनी और जो वाटर लॉगिंग होती है उस दौरान देखते हैं कि जो हमारे पुलिसकर्मी, खासतौर से Traffic पुलिसकर्मी, वो बरसात में पानी के बीच खड़े होके कोशिश करते हैं कि जो जाम लग रहा है, जो अव्यवस्था बन रही है, उसको किस तरह से दुरुस्त किया जाए।
जैसा कि आपको पता है कि फरीदाबाद एक एनसीआर का हिस्सा है और दिल्ली से बॉर्डर लगता है इसका, तो काफ़ी महत्वपूर्ण अपने आप में वैसे ही हो जाता है। एक नेशनल हाईवे भी गुजर रहा है यहाँ से जो मथुरा की तरफ जा रहा है, साथ में बाईपास भी डेवलपमेंट का काम चल रहा है।
तो इसमें जैसा देखते हैं कि आवागमन डेली बहुत सारे वाहनों का रहता है। इसकी गंभीरता को समझते हुए हमने एक प्रॉपर ट्रैफिक का लेआउट बना रखा है, एक प्रॉपर प्लान बना रखा है, जिसमें करीब साढ़े छः सौ यातायात के कर्मचारी पोस्टेड हैं। इसमें करीब 22 से 24 जोनल अफसर्स लगा रखे हैं हमने पूरे क्षेत्र में, और जिसके ऊपर चार ट्रैफिक इंस्पेक्टर्स हैं और एक अपने एसएचओ लगा रखे हैं, साथ में एसीपी साहब हैं। तो एक प्रॉपर व्यवस्था हमने बना रखी है ताकि लोगों को सुगम रूप से वो डेली जा पाएँ। साथ में हम ये भी ध्यान रखते हैं कि एनफोर्समेंट में भी पूरा ध्यान दिया जाए, क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि लोग विदाउट हेलमेट चल रहे हैं, विदाउट सीट बेल्ट चल रहे हैं। और अगर बात करें तो पिछले एक वर्ष में करीब 280 लोगों ने अपनी जान गंवाई है फरीदाबाद शहर के अंदर, जो कि काफ़ी बड़ा डाटा हो जाता है। और इसी चीज़ को हम ध्यान रखते हुए इंश्योर करते हैं कि लोग अपनी बेसिक जो रोड सेफ्टी फीचर्स हैं उनको फॉलो करें।
ये अपने आप में एक बड़ा चैलेंज भी है, क्योंकि जो रोड सेफ्टी के जो नियम हैं वो जाहिर सी बात है हमारे लिए हैं, अगर हम उसको फॉलो करें तो जिस जो आपने डेटा बताया, किसी भी बड़े से बड़े क्राइम में इतनी मौत नहीं होती है जो अगर हम मर्डर या बाकी दूसरे अगर डेटा भी निकालें, जितनी जानें जो हैं रोड एक्सीडेंट में चली जाती है हर साल। तो अपने आप में बड़ा नंबर, आप समझिए कि कितने परिवार जो है अपने लोगों को खो देते हैं और अपनी गलती की वजह से अक्सर ये चीज़ें होती है। तो क्या लगता है कि दंड जो है, जो एनफोर्समेंट की बात की, जो चालान है, वो ज़्यादा अहम हो जाता है, या फिर लगता है कि नहीं अवेयरनेस कैंपेन हम बहुत लार्जर स्केल पर चलाते रहे उससे अपने आप सुधार आ जाएगा? क्योंकि एक एग्जांपल है कि चंडीगढ़ में आप जाएं या दिल्ली जाएं या जहाँ जाएं, अगर फरीदाबाद या आसपास की बात करें कि जहाँ चालान और ये सब ज़्यादा है तो वहाँ लोग फिर फॉलो करते हैं नियम को कि चालान बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जेब से पैसा जाएगा।
इस विषय पे मैं ये बोलना चाहूँगा, सबसे पहली चीज़ जो हमारा डाटा हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो एक हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डाटा होता है, जिसमें दो वर्ष 2020 में करीब एक सौ तैंतीस हज़ार लोगों ने पूरे इंडिया में रोड एक्सीडेंट में अपनी जान गंवाई, और वर्ष 2021 में ये डाटा बढ़ के एक सौ पचपन हज़ार हो गया था। मतलब कि बीस हज़ार की बढ़ोतरी हो गई और सत्रह परसेंट अगर रेट लगाया जाए तो सत्रह परसेंट की इंक्रीजमेंट है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ा डाटा होता है कि एक सौ पचपन हज़ार लोग हर वर्ष अपनी जान सड़क दुर्घटना में गंवा रहे हैं, और ये एक वेरीफाइड डाटा है।
जानगा
इसमें हो सकता है कुछ डाटा इंक्लूड ना किया गया, तो मतलब आप लगा, अनुमान लगा सकते हैं कि कितने ज़्यादा लोग सड़क दुर्घटना का शिकार हर वर्ष बन रहे हैं। इस चीज फैक्ट को ध्यान रखते हुए मोटर व्हीकल एक्ट में ने जो हमें शक्तियाँ दी हैं तो वो बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि पहले जो कानून बना हुआ था उसमें जो चालान की अमाउंट बहुत कम होती थी, सौ रुपये होती थी, बड़े कोई अपराध के लिए पाँच सौ होती थी। तो लोगों को कहीं ना कहीं लगता था कि सौ रुपये पाँच सौ रुपये हमारी जेब में को, कोई बहुत भार नहीं लाता, तो उसमें कहीं ना कहीं एनफोर्समेंट को मजबूत नहीं कर पा रहे थे।
दे के निकल जाएंगे कल।
तो 2019 में ये मोटर व्हीकल एक्ट में संशोधन हुआ, जिसमें एकदम से रेटें इतनी ज़्यादा बढ़ा दी कि कहीं ना कहीं जो मिडिल इनकम फैमिली का आदमी है, लो इनकम फैमिली का जो डेली कम्यूटर है, तो उसकी जेब पे बहुत भार आता था।
एक दस गुना।
तो कहीं ना कहीं उसकी एक माइंड सेट में वो चीज़ रहती थी कि कहीं ना कहीं मेरे को हेलमेट पहनना है या अपनी सीट बेल्ट लगानी है, नहीं तो मेरे जेब पे बहुत भार आ जाएगा। तो एक बहुत अच्छी चीज़ ये हुई है कि इससे लोगों के मानसिकता में सुधार तो आया ही आया है, मगर आपने जो चीज़ पूछी कि क्या अवेयरनेस ही बहुत ज़रूरी है, तो मैं ये बोलूँगा कि अवेयरनेस भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि केवल चालान काटने से ही अगर यहाँ उनको दंडित करें तो उससे शायद वो ना करें। उनको कहीं ना कहीं हमें अलग-अलग माध्यमों से ये समझाना पड़ेगा कि अगर आप सीट बेल्ट नहीं पहनेंगे तो आपके ऊपर कितना डेंजर में आप चल रहे हैं। तो हम कहीं ना कहीं छोटे-मोटे हम वीडियोस बनाते हैं जिसमें ये दिखाते हैं कि हेलमेट पहनता हुआ आदमी किस प्रकार से बच गया और जो नहीं पहन रहा था तो उसने तुरंत एक अकेला वो कमाने वाला व्यक्ति था और पूरा परिवार उस, उस कारण से आज की डेट में कुछ नहीं खा पा रहा। तो ऐसी जब सिचुएशन हम लोगों को दिखाते हैं तो उनके कहीं ना कहीं माइंड सेट में वो परिवर्तन आता है। और साथ में हम जो फ्रेश लाइसेंस आज की डेट में जिनको मिल रहा है, जो 18 साल के जस्ट कन्वर्ट ही हुए हैं, तो उनको बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं जो इंडिपेंडेंट फ्री माइंड के जो बच्चे नए जनरेशन के होते हैं, तो उनको ये लगता है कि उनको आज़ादी मिल गई है, नया नया वाहन मिला है उनके हाथ में, जिसको किस प्रकार चलाना है उनको कुछ नहीं बताया जाता, जिसको वो इतनी ज़्यादा गति से चलाते हैं और एक सड़क दुर्घटना का वो शिकार हो जाते हैं।
हम्म,
तो दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, एनफोर्समेंट ही बहुत ज़रूरी है और साथ में अवेयरनेस ही बहुत ज़रूरी है। और जैसा कि आपने लास्ट में कहा था कि चंडीगढ़ पुलिस का जो मॉडल है वो आप देख सकते हैं कि वहाँ पे किसी की नहीं सुनी जाती, और दिल्ली में भी देखा जाता है किसी की सुनी नहीं जाती। अगर किसी ने नियम तोड़ते हुए पकड़ा गया तो तुरंत उसका चालान करेंगे और बाद में ही उस किसी से बात करेंगे।
हम्म,
तो यही चीज़ हम फरीदाबाद में भी लाने के लिए पूरा जोर लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं कोई किसी से बात करा देता है या कोई इसके रिश्तेदार निकल जाता है, तो वो प्रक्रिया बिल्कुल गलत है। आप ये समझो कि ये जो पैसा जो कमाया जा रहा है ये सरकार के खजाने में जा रहा है, किसी के जेब में नहीं जा रहा, और ये मतलब कि एनफोर्समेंट का पैसा है, तो एनफोर्समेंट में हम कहीं ना कहीं प्रेशर देते हैं।
और दंड भी दे रहे हैं तो आपके भले के लिए दे रहे हैं कि कम से कम आप सुधरें, आपकी जीवन बचेगा, नहीं तो आप अपाहिज हो सकते हैं, जान भी गंवा सकते हैं।
बिल्कुल
तो ये चीज़ें तो अच्छे के लिए की जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक ये बड़ी बड़ी चुनौती पुलिस के साथ और भी रहती है, खासतौर से Traffic पुलिस के साथ, क्योंकि घर से जब आदमी निकलता है तो कोई सरकारी कर्मचारी अगर टकराता है तो पुलिस का है, वो Traffic पुलिस वाला ही होता है। तो बहुत इस तरह के इंसिडेंट्स भी आते हैं कि जो एक आर्गूमेंट शुरू हो जाती है, क्लैश जो है वो दिखता है, अगर कोई नियम तोड़ रहा है तो वो झगड़ने लगेंगे पुलिसकर्मियों के साथ। तो इस तरह के लोगों को रोकने के लिए क्या कुछ किया गया? क्योंकि कई बार आरोप उल्टा लगा देते हैं लोग, नहीं नहीं ये रिश्वत मांग रहा था मुझसे, जबकि वो अपने काम, अपनी ड्यूटी को निभा रहा है।
अ, इसमें अ, बड़ी सारी चीज़ें होती हैं। कई बार हमारे पास शिकायतें आती हैं तो उसमें एक्चुअली वो अ, मतलब कि वायलेशन करता हुआ पकड़ा गया था, तो जो वायलेटर होता है कहीं ना कहीं अपने बचाव के लिए ट्रैफिक वाले व्यक्ति पे इल्ज़ाम लगा देता है गलत प्रकार के। तो मैं आपको ये बता दूं कि मतलब कि ऐसा कहीं भी कोई खाता नहीं होता जिसमें वो अपने लेवल पे पैसे ले ले, क्योंकि आज की डेट में ई चालान मशीन है जिसको प्रॉपर उसकी रसीद कटती है, जिसमें एक रसीद वो अपने पास अपने रिकॉर्ड के लिए रखता है, दूसरी रसीद जो वायलेटर है उसको देते हैं ताकि वो कल कोई ये ना कह सके कि किस बात के पैसे मैंने दिए।
सामने
और साथ में ये जो अमाउंट इकट्ठी होती है तो प्रॉपर चालानिंग ब्रांच में आके ये पैसा जमा होता है, जिसका एक रजिस्टर मेंटेन होता है। फिर वो ट्रेजरी में प्रॉपर उसकी रिसीविंग होके प्रॉपर बैंक खाते में जाता है जो गवर्नमेंट का है। तो इसमें कहीं भी ऐसा कोई गुंजाइश नहीं है कि वो अपने लेवल पे चीज़ें गलत कर सकें। और जो आपने बात करी कि कहीं ना कहीं उनसे लड़ाई झगड़ा या मतलब कि कोई रोड रेज वगैरह का इंसिडेंट सामने आते हैं, तो इसमें हम अपने जो भी ट्रैफिक के कर्मचारी हैं उनको कहीं ना कहीं लगातार उनको गाइड करते रहते हैं, उनको ये बताते रहते हैं कि अपना जो व्यवहार है पब्लिक से सुशील रखना है, मद, मद, मधुर भाषा में बात करनी है। अगर वो आपत्तिजनक भाषा में बात करता है तो उसको यही तरीके समझाना है कि आप अभद्र व्यवहार कर रहे हो और मैं आपके खिलाफ उचित कार्रवाई कर सकता हूँ। तो इस प्रकार से हम उनको डेली जो लोग अटेंड जो भी आते हैं तो हम इस तरीके से उनको मैनेज करने के लिए सलाह देते रहते हैं।
क्या लगता है सर कि क्योंकि ट्रैफिक अपने आप में बहुत अहम है, ना केवल इसकी वजह से जाम लगता है, ना केवल इसकी वजह से अव्यवस्था होती है, जिस तरह से आपने डेटा बताया करीब डेढ़ लाख लोग हर साल अपनी जान गंवा देते हैं, और ये तो वो है जिन्होंने जान गंवाई, ऐसा नंबर और भी कहीं ज़्यादा होगा जो कि अपाहिज हो गए हैं
हम्म।
और मतलब एक तरह से समझिए जीवन ही खत्म हो गया है, बेड पे जीवन बिता रहे हैं। तो क्या हमें ट्रैफिक नियम और इसको शुरुआत से ही हमारे एजुकेशन में सिलेबस का हिस्सा नहीं बनाने की ज़रूरत है, ताकि जब बच्चे जो पढ़ रहे हैं वो शुरुआत से ही इस चीज़ को समझे, उसकी अहमियत को समझे?
देखिए कि मैं ये तो अभी इस स्टेज में नहीं कह सकता कि इसके अंदर कोई सिलेबस के अंदर संशोधन किया जाए, गवर्नमेंट लेवल का डिसीजन है, परंतु हम निरंतर जो स्कूल हैं उनसे जुड़े रहते हैं और वहाँ पे कहीं ना कहीं एक सेमिनार कराते रहते हैं, जैसे कि पोस्टर राइटिंग कंपटीशन कराते हैं, ऐसे राइटिंग कंपटीशन कराते हैं रोड रोड सेफ्टी वगैरह पे। अ, अभी हमारे अ, क्या बोलते हैं, इसी साल एक inter state inter district quiz होने वाला है, जिसमें हम नॉमिनेशन वगैरह पूरे हर स्कूल हर कॉलेज से ले रहे हैं, जिसमें जो भी बेस्ट स्टूडेंट आइडेंटिफाई होगा, जो कि रोड सेफ्टी के बारे में सबसे ज़्यादा जानकारी रखता है, तो वो आइडेंटिफाई होगा, उनके सबके बीच में टेस्ट कराए जाएंगे और जो भी इसमें बेस्ट होगा तो उसको रिवॉर्ड भी मिलेगा, उसको एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा सम्मानित भी किया जाएगा। तो इस प्रकार से हम स्कूल से लगातार जुड़ रहे हैं। और जैसे कि मैं हमारे पास टीम्स भी हैं जो निरंतर स्कूल के पास जाके कुछ ना कुछ सेमिनार या वर्कशॉप का भी आयोजन करते रहते हैं, जिससे जो जो स्कूल के बच्चे हैं ग्रुप्स में, टुकड़ियों में, उनको लगातार कहीं ना कहीं मोटिवेट या उनको समझाते रहते हैं कि कितने ज़्यादा रोड सेफ्टी के जो रूल्स हैं कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ के लिए। इनफैक्ट मैं खुद भी कभी कभार मंथ में एक बार सेमिनार ऑर्गेनाइज करता हूँ। जैसे कि अभी रिसेंटली हमने माना रचना कॉलेज में एक सेमिनार ऑर्गेनाइज कराया था, जिसमें करीब तीन सौ, ढाई सौ, तीन सौ बच्चे थे नए नए। तो ये इस टाइप की हम एक्टिविटीज़ निरंतर करते रहते हैं, जिससे हम नए बच्चों से, नए स्कूल से जुड़ते रहें।
ऐसे लोगों को कोई मैसेज देना चाहते हैं कि जो ना दंड से, ना ज्ञान से, ना अवेयरनेस से सुधरने का नाम नहीं लेते हैं, ट्रैफिक नियम नहीं मानते, उनके लिए कोई मैसेज देना चाहते हैं?
मैं यही मैसेज देना चाहता हूँ कि आ, सड़क सभी के लिए है, केवल आपके लिए नहीं है। और अगर आप सड़कों पे बिना नियम फॉलो करे अपने हिसाब से नशे की हालत में चलाएंगे या कोई वायलेशन करते हुए चलाएंगे तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और आपको बख्शा नहीं जाएगा। साथ में आपकी व्हीकल को भी इम्पाउंड कर लिया जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने समय दिया। अपने जीवन के संघर्ष की कहानी हो या फिर अब जो आपके पास जिम्मेदारियां हैं उनकी चुनौती हो, किस तरह से व्यवस्थाओं को आप बेहतर कर रहे हैं अपनी टीम के साथ मिलकर और लोगों के सहयोग के साथ, तो वो बहुत ही अच्छे और सराहनीय प्रयास है। बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने हमें समय दिया।
Thank you.
फिलहाल Afsarnama में इतना ही, लेकिन आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए India News Haryana. नमस्कार।